धान का जो ऊपर का विकास है वो बहुत ही जल्दी जल्दी होता है। एक्टिव जड़ें ज़्यादा पोषक तत्वों को लेगी और ज़्यादा वृद्धि विकास से ग्रीनरी ज़्यादा अच्छी रहेगी और सूर्य प्रकाश से बाली बहुत बड़ी आएगी। कोई खेत में अगर जिंक नहीं डाला है या तो किसी किसान ने यूरिया ज़्यादा डाला है तो वहाँ पे दूसरा एक प्रॉब्लम होगा कि बहुत बढ़वार हो गई होगी, जो बाली में दाने होने चाहिए वो बहुत कम होंगे।
हम्म।
आपके धान की फसल में हर एक स्टेप का अपना एक महत्व है। हर एक स्टेप में कीट रोग थोड़े बहुत अलग-अलग आते हैं। दो रोग ऐसे आते हैं जो आपको शुरुआत हो जाती है आपके खेत में, लेकिन आपको लक्षण नहीं दिखते हैं। तो यहाँ पे आपको गलती नहीं करनी है, ट्रीटमेंट करनी है अभी 50 दिनों के आसपास में, और रिजल्ट मिलेगा आपको पैंसठ सत्तर दिनों के बाद में। तो किसान भाइयों, ये आप अचूक करिएगा।
नमस्ते किसान भाइयों, धान भारत समेत कई आशियाई देशों की मुख्य खाद्य फसल है। इतना ही नहीं, दुनिया में मक्का के बाद जो फसल सबसे ज्यादा बोई और उगाई जाती है वो धान ही है। धान फसल की वीडियो के भाग दो में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम तुषार सर से जानेंगे बाली अवस्था से उत्पादन तक सारी जानकारी। तो किसान भाइयों, ये वीडियो अंत तक जरूर देखें और हाँ, AgroStar के यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और इंस्टाग्राम पेज को भी फॉलो करना ना भूलें। तो चलिए जानते हैं तुषार सर से बाली अवस्था में हमें क्या करना है। फुटान का जो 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 सेक्शन है वो शुरू होगा, तब किसान भाइयों को क्या करना है।
तो अभी हम आगे बात करेंगे फूटान की। पहले बिजाई की, वो जीरो से पाँच दिन की बात जो थी, तीन दिन से पाँच दिन तक, बराबर।
हम्म।
उसके बाद में सात आठ दिनों से लेके पंद्रह दिन की बात थी, और तीसरी बात थी तीस पैंतीस दिनों की, जो एक्टिव फूटान अवस्था है, फूटान हो रही है, और उनचासवें दिन पे फूटान पूर्णतः आ जाती है।
हम्म।
तब जो जड़ है वो बहुत ही अंदर डेवलप हो चुकी है।
हम्म।
ऊपर से जो तना है, तना आपको दिखेगा नहीं, फूटान ही दिखेगी। मतलब चार पाँच या छः सात, कभी-कभी दस बारह फुटान भी दिखती है। तो ऐसा पूरा खिला हुआ पौधा है। तो अभी अंदर बाली तैयार हो रही है।
हम्म।
पौधे के अंदर, पौधे के तने के अंदर, जमीन के नीचे बाली तैयार होती है, यानी कि पत्ते अभी आना बंद हो जाएंगे और सीधी बाली आएगी। तो उसके लिए दस बारह दिन लगते हैं।
अच्छा।
तो साइंटिफिकली आप वैज्ञानिक पद्धति से बात करें तो तकरीबन पैंतालीस से पचास दिनों के बीच में बाली अंदर तैयार हो जाती है और वो धीरे-धीरे बाहर आती है। तो अभी बाली आने वाली है, मतलब स्टेज बदलने वाला है, तो उसके लिए अलग उर्वरक चाहिए, पहली बात।
हम्म।
उसके लिए जो रोग आएंगे वो अलग आएंगे, कीट अलग आएंगे, तो उसकी हम अभी बात करेंगे।
अच्छा, अच्छा।
तो किसान भाइयों, जैसे कि मैंने अभी बताया आपको कि ये जो अवस्था है, मतलब एक वृद्धि विकास हुआ, फिर बाद में फूटान आया और फूटान में अंदर बाली बनना शुरू हो गई है, फूटान पूर्णतः आ चुका है। तो जैसे ही बाली बाहर आती है, धान का जो ऊपर का विकास है वो बहुत ही जल्दी जल्दी होता है, एकदम फास्ट, मतलब 45 से 50 दिनों के बीच से लेके लगभग 60-70 दिनों तक, ये 15-17 दिन में वृद्धि विकास बहुत अच्छी तरह से होता है। अगर ये वृद्धि विकास अच्छी तरह से हो गया तो पत्ते भी खिल के बहुत अच्छी तरह से बाहर आ जाएंगे। पत्ते तंदुरुस्त रखना है आपको, कोई रोग नहीं चाहिए, कोई कीट नहीं चाहिए उस टाइम पे। इस समय पे आप सोचो कि आपने जून की 15 तारीख को बिजाई की थी, या तो जून की 15 से 20 के बीच में आपने धान का पौधे का रोपण किया था। ये समय जून का है और मैं बात कर रहा हूँ उससे 50-55 दिनों की। तो आप समझिए कि तकरीबन डेढ़ महीना, जून का 15 तारीख लेते हैं एक कैलकुलेशन के लिए, तो जून की 15 तारीख, जुलाई की 15 तारीख और जुलाई की 30 तारीख। तो ये अगस्त महीने की मैं बात कर रहा हूँ, जुलाई की 30-31 तारीख के बाद के 15 दिनों की। उस टाइम पे वृद्धि विकास बहुत होता है, उस टाइम पे बारिश भी शुरू रहती है और उसी टाइम पे तना छेदक सबसे ज़्यादा आने का संभावना रहता है। दूसरा भूरे फूट के और सफ़ेद फूट के सबसे ज़्यादा आने का संभावना रहता है। और तीसरा जो सीथ ब्लाइट है रोग, वो भी आने का संभावना रहता है। और चौथा है उसमें ब्लास्ट, उस टाइम पे सबसे ज़्यादा आने का संभावना रहता है। लेकिन मैं आपको दो बातें बहुत अच्छी तरह से बता देता हूँ। उस टाइम पे दो रोग ऐसे आते हैं जो आपको शुरुआत हो जाती है आपके खेत में, लेकिन आपको लक्षण नहीं दिखते हैं। जैसे पहला है तना छेदक, दूसरा है हल्दिया रोग, एक फंगस है, फूग है, और दूसरा है कीट। तो ये दोनों की शुरुआत होती है लगभग 50 दिनों के आसपास में और लक्षण दिखते हैं जब बाली आती है तब, यानी कि 65 दिनों के बाद में। तो यहाँ पे आपको गलती नहीं करनी है, ट्रीटमेंट करनी है अभी 50 दिनों के आसपास में, और रिजल्ट मिलेगा आपको 65-70 दिनों के बाद में। तो आपको इस समय पे क्या करना है, अगर आपने पहले इलियोस नहीं डाला है तो अभी डाल दीजिए, अभी आपके पास मौका है, जिसकी वजह से आपको 2-3 तरह के अलग-अलग तरह के कीट मर जाएंगे। और उसी समय पे उर्वरक का प्रबंधन करना होता है, यानी कि आपको जो डालना है वो भी प्रॉब्लम नहीं होगा। यानी कि इस समय पे वृद्धि विकास का एक एक्टिव फेज आएगा। टीलरिंग है, पहले एक पौधा बढ़ रहा था, अभी फुटान के साथ लगभग 4-5 से लेके 10 पौधे एक साथ में एक जगह से बढ़ रहे हैं। आपको उसी टाइम पे एक अमोनियम सल्फेट का डोज देना अति आवश्यक है। अगर आपने पहले से जिंक डाली है तो फिर से आप एक बार डालिए, कम से कम 2 से 3 किलो प्रति एकड़ डालिए। अगर पहले से नहीं डाली है तो 8 से 10 किलो प्रति एकड़ डालिए। इस समय पे जिंक अति आवश्यक है, क्योंकि बाली तैयार हो रही है, यानी कि फूल तैयार हो रहा है, फूल के लिए जिंक अति आवश्यक है। तो ये हो गया खाद का बात, खास करके बाली के लिए, वृद्धि विकास के लिए। अभी तीसरा बात है, पौधे को सक्षम बनाने के, ताकत देने के लिए थोड़ा सा 25 किलो पोटास देना भी अति आवश्यक है। तो पहले मैंने बताया था कि 25 किलो पोटास डालिए, इस समय पे भी बोलता हूँ 25 किलो डालिए। 50 किलो अमोनियम सल्फेट और तीन से लेके दस किलो जिंक डालना है। जिंक अकेला मिलता है तो अकेला डालिए, मोनो मिलता है तो मोनो डालिए, या तो जिंक ट्वेंटी परसेंट बीस प्रतिशत वाला है तो वो डालिए, या तो मिक्स माइक्रोन्यूट्रिएंट डालिए। जो आपके कोई भी राज्य का एक ग्रेड होता है, गुजरात का ग्रेड, राजस्थान का ग्रेड, मध्य प्रदेश का ग्रेड, उत्तर प्रदेश का ग्रेड, ऐसे ग्रेड आते हैं, तो ग्रेड वाइज मिलता है, वो डालिए। इस समय पे ऑर्गेनिक में भूमिका डालना बहुत अति आवश्यक है। इस समय पे आपने भूमिका डाला तो जड़ें एक्टिव रहेगी और एक्टिव जड़ें ज़्यादा पोषक तत्वों को लेगी और ज़्यादा पोषक तत्व ज़्यादा वृद्धि विकास में हिस्सा लेंगे और ज़्यादा वृद्धि विकास से ग्रीनरी ज़्यादा अच्छी रहेगी, हरापन ज़्यादा रहेगा, उससे सूर्य प्रकाश ज़्यादा पकड़ेगा और सूर्य प्रकाश से बाली बहुत बड़ी आएगी। ये प्रोसेस करने से आपका प्रोडक्शन बढ़ावा हंड्रेड परसेंट मिलेगा। अभी प्रोडक्शन तो आपका बढ़ गया, उसको रोकता है कौन? उसको रोकता है रोग। तो जैसे मैंने बताया सीथ ब्लाइट आता है, तना के पास पास में थोड़ा सड़न आता है, दूसरा आता है ब्लास्ट, तो उसका नियंत्रण करना बहुत अति आवश्यक है। तीसरा एक रोग आता है इसी इसी टाइम पे जिसको बीएलबी बोलते हैं, बैक्टीरियल झुलसा। जो बैक्टीरियल झुलसा, जीवाणु का झुलसा जो आता है वो भी आने की संभावना रहती है, खास करके गुजरात में बहुत आता है। आ, मैंने मध्य प्रदेश में भी देखा है और कई इलाकों में यूपी में भी मैंने देखा है। तो अगर ये रोग आपको पता चलता है तो कैसे पता चलेगा? इसमें जो पत्ता होता है ऊपर से सूखना शुरू होता है, नीचे आता है, यानी कि जो पत्ते की टीप है वो सूखेगी पहले और बॉर्डर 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 पे सूखेगा, तो बीच का मतलब ये वाला पार्ट है वो ग्रीन रहेगा और बॉर्डर वाला जो पार्ट है वो सूख जाएगा, तो उल्टा वी जैसा आपको लक्षण दिखाई देगा। तो ये बैक्टीरियल झुलसा है। अगर ये आता है तो आपको कॉपर का प्रयोग करना है, कॉपर वन। कॉपर वन आप लेते हो, एक एकड़ में 400 ग्राम जितना लेते हो तो आपको परिणाम बहुत अच्छा मिलेगा। या तो 30 से 35 ग्राम या तो 40 ग्राम डाल के आपको छिड़काव करना है। तो ये करने से आपके खेत में फंगस और बैक्टीरिया दोनों का नियंत्रण होता है। तो आपको अलग से फंजीसाइड लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर फंजीसाइड अलग से लेने की ज़रूरत पड़े तो आपके पास बहुत सारे ऑप्शन हैं, लेकिन उस टाइम पे जो रोग आए उस तरह से आपको कंट्रोल करना है। और मैंने पहले से भी बताया था कि हल्दिया रोग आएगा, कब दिखेगा आपको? पैंसठ दिनों के बाद। ट्रीटमेंट कब करना है? अभी। तो वो कॉपर से वो हल्दिया रोग के बीजाणु भी मर जाते हैं। तो कॉपर से, कॉपर वन से तीन फायदे हैं। तो आप ये तीन फायदा लेने के लिए कॉपर वन का कोई प्रॉब्लम हो या ना हो, एक छिड़काव आप 50 से 55 दिनों के बीच में आप एक छिड़काव कर सकते हैं। तो अभी हमने तीन बातें की, रोग नियंत्रण की, फर्टिलाइजर मैनेजमेंट की और तीसरी इंसेक्ट मैनेजमेंट की। तो यहाँ पे फुटान अवस्था से लेके बाली बनने की अवस्था तक, यानी कि 45 से 50 दिनों से लेके 60 दिनों तक की बात हमने यहाँ पे की है। तो ये जो बात है, ये करने से फुटान तो अच्छी आ गई है, लेकिन बाली भी तंदुरुस्त आएगी, बहुत बढ़िया आएगी और आपको भविष्य में जो रोग आने वाले हैं, पैंसठ दिनों के बाद में दिखने वाले हैं, वो भी नियंत्रण हो जाएंगे। तो किसान भाइयों, ये आप अचूक करिएगा। किसान भाइयों, इसके बाद में कुछ अलग स्टेज आने वाला है और इसके साथ ही साथ में आप अगर खेत से साइड से रोड से निकलते हो तो आपको एकदम बहुत अच्छी सुगंध आना शुरू हो जाएगी। राइस की जो मतलब धान की जो सुगंध आती है, चाहे वो सुगंधित ना हो, बासमती ना हो, तो भी आपको बहुत अच्छी सुगंध आना शुरू हो गई। तो ये लक्षण है कि आपका खेत बहुत ही तंदुरुस्त है। अगर आपने मैंने जो बताई वो प्रक्रिया करते हैं तो आपका खेत तंदुरुस्त रहेगा। और इस समय पे क्या सिचुएशन होगी क्लाइमेट की, तो जैसे मैंने बताया कि सावन का महीना होता है, या तो इंग्लिश में बोले तो अगस्त का महीना होता है, तो स्प्लैशिंग रेन, थोड़ा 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 बारिश चालू रहता है।
हम्म, करेक्ट।
तो उसी समय पे जो प्रॉब्लम है और उसका सॉल्यूशन है वो मैंने आपको और हमारे किसान भाइयों को मैंने बहुत अच्छी तरह से बता दिया है।
तो बाली अवस्था में क्या-क्या चीजें किसान भाइयों को परेशान करती है और उसका सॉल्यूशन आप क्या दे सकते हैं?
बाली जो फूल होता है, एक्चुअली फूल का परागनयन प्रक्रिया होगा और परागनयन प्रक्रिया के बाद दाने भरना शुरू होंगे। तो किसान भाइयों, हम जिक्र कर रहे थे बाली अवस्था का। अभी साठ पैंसठ दिनों में जो अगेती वेराइटी है उसकी बाली आ चुकी होती है, 99% आ जाती है और थोड़ी मध्यम और पछेती वेराइटी में बाली आना शुरू होता है, मतलब बाली आ रही होती है, कहीं कहीं पे दिखती है, कहीं कहीं पे नहीं दिखती है। लेकिन इसी दौरान में आपको समझना है कि बाली आ जाएगी या तो आ चुकी है। ये दिन थोड़े इधर उधर हो सकते हैं, लेकिन आपको ध्यान में रखना है कि ये अवस्था बहुत ही क्रिटिकल है। श्रावण का महीना होता है, बारिश रुक रुक के आती है, नमी आर्द्रता बहुत होती है, आपने फर्टिलाइज़र बहुत अच्छी तरह से डाल दिया है, वृद्धि विकास की अवस्था है और वृद्धि विकास में से अचानक ये परिवर्तन होता है रिप्रोडक्टिव यानी कि बाली आने की अवस्था। तो पौधे को बहुत सारा पोषण भी चाहिए उस टाइम पे। तो कहीं ना कहीं स्ट्रेस में आके बहुत ज़्यादा रोग कीट का उपद्रव हो जाता है। तो यहाँ पे आपको रोग में सबसे ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। यहाँ पे पहले तो सीथ ब्लाइट जो मैंने बताया था वो एक रोग बहुत ही गंभीर रोग है, वो आता है। दूसरा ब्लास्ट जो मैंने पहले भी बताया था, और तीसरा है हल्दिया। इस सभी रोगों का नियंत्रण मैं पहले भी बता चुका हूँ, लेकिन यहाँ पे आपको अभी नई दवाई का प्रयोग करना है कि इस समय के दौरान अगर आप रोग है या नहीं है तो आप तो भी आपको रोस्तम नाम की दवाई का प्रयोग करना है। ये दवाई में एजोस्ट्रोबिन प्लस टेबुकोनाजोल आता है। तो ये जो दो रसायन है, फंजीसाइड है, फफूंदी नाशक है, वो विविध तरह के रोगों को नियंत्रण में लेता है। तो यहाँ पे आप ये दवाई का छिड़काव करते हो और उसके 10 या 15 दिन के बाद फिर से करते हो तो बहुत अच्छा परिणाम मिलेगा। आपका धान का फसल बहुत ही तंदुरुस्त रहेगा और ना के बरोबर रोग आएंगे। अगर उससे ज़्यादा प्रॉब्लम होता है तो आप हमारे अधिकारी को संपर्क कर सकते हैं कि हमारे खेत में कोई अलग तरह का अलग रोग है, लेकिन ये दो स्प्रे अचूक आपको करने हैं इस अवस्था में। ये हुआ रोग का बात। दूसरा है यहाँ पे कीट का प्रादुर्भाव। कीट में सबसे ज़्यादा तना छेदक अभी चालू ही रहेगा। अगर आपको ऐसा लगता है कि एलियोस डाल दिया है आपने एक या दो बार, तो अभी आपको रेपिजन जीआर डाल सकते हो या तो आपको एग्रोनिल जीआर डालना है। तो ये करने से क्या होगा कि तना छेदक का जो दूसरा सेकंड वेव आता है या थर्ड वेव आता है, वो वहाँ का वहाँ अंडे दे के दूसरी जनरेशन तीसरी जनरेशन आती रहती है, वो वहाँ पे ही नियंत्रण में आ जाएगी। तो ये हो गया कीटों का नियंत्रण। इस कीटों में अभी भी आपको कभी-कभी कोई वातावरण के चेंज के कारण या तो आप यूरिया ज़्यादा डाल दिया है तो भूरा फुदका और सफ़ेद फुदका दोनों का उपद्रव जारी रहेगा। तो यहाँ पे भी आपको नियंत्रण में लेने की ज़रूरत है। अगर आप उसको सबको नियंत्रण में लेते हो तो बाली बहुत बढ़िया तरीके से बढ़ती है, मतलब उसमें अभी परागनयन की प्रक्रिया होती है और दाने दूध अवस्था में यानी कि भरने की अवस्था में शुरू हो जाते हैं। तो ये जो प्रक्रिया है 55 से 60 दिन से लेके लगभग लगभग 75-80 दिनों तक की ये प्रक्रिया है। बीच में 60 से 65 दिन आते हैं जहाँ पे बाली संपूर्ण बाहर आ जाती है। तो ये अवस्था में मैंने बताया कीट नियंत्रण, मैंने बताया रोग नियंत्रण और तीसरा फर्टिलाइजर मैनेजमेंट बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है क्योंकि आप पहले डाल चुके हो तो वो आपको आवश्यकता नहीं है। फिर भी अगर आपको जिंक की कमतरता डेफिशिएंसी अगर लगती है तो आप इस अवस्था में जिंक का चिलेटेड जिंक आता है उसका स्प्रे कर सकते हो, या तो आप मिक्स माइक्रोन्यूट्रिएंट न्यूट्री प्रो आपके राज्य का जो ग्रेड है वो आपको छिड़काव कर सकते हो। धान में इस समय पे बाकी कोई बड़ी कोई समस्या आती नहीं है। अगर आपने इस तरह से अगर नियंत्रण में ले लिया है तो आपका धान इस अवस्था को भी क्रॉस कर जाएगा और आगे की अवस्था में चला जाएगा। तो किसान भाइयों, मैं फिर से बोलता हूँ कि ये जो अवस्था है बाली आने की अवस्था और वहाँ से परागनयन और फिर दाने भरने की अवस्था आएगी, तो यहाँ पे आपको तीन बातों का फिर से मैं फिर से दोहराता हूँ। एक तो रोस्तम है, उसका स्प्रे अचूक करना है। दूसरा, आपको न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट में कोई टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है, फिर भी कोई जिंक वगैरह की कमी महसूस होती है तो उसको स्प्रे स्वरूप में, छिड़काव स्वरूप में देना है। और तीसरा, कीटों का व्यवस्थापन करना बहुत ही अति आवश्यक है, जिसके लिए दवाई अभी चेंज होती है, जैसे मैंने रेपिजन जीआर का जिक्र किया, दूसरा एग्रोनिल जीआर का जिक्र किया। तो ये अगर आप यहाँ पे करते हो तो किसान भाइयों की जो खेत में बाली है पूर्णतः आ जाएगी पैंसठ से सत्तर दिनों के अंदर, और फिर उसका परागणन प्रक्रिया होगा और नेक्स्ट फेज में जाएगी।
हम्म। अच्छा।
तो अभी नेक्स्ट फेज आता है दाने भरने की अवस्था। वैसे आपने धान का दाना देखा होगा, राइस का, खेत से आया हुआ, वो बहुत ही हार्ड होता है, सख्त होता है, लेकिन खेत में जब वो भर रहा होता है ना, वो बहुत सॉफ्ट होता है और वो बहुत ही ससेप्टिबल जिसको बोलते हैं कि रोगग्राह्य होता है।
हम्म। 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 हाँ। अच्छा।
तो रोगग्राह्य में क्या होता है कि आप अभी भी समझो कि अभी हम बात कर रहे हैं लगभग 80 दिनों के आसपास की।
हम्म।
आपने प्लांटिंग कब किया था? जून की 15 तारीख को।
जून।
तो जून की 15 तारीख से लेके जुलाई की 15 तारीख, अगस्त की 15 तारीख और सितंबर की 15 तारीख, और उससे 10 दिन ज़्यादा, यानी कि सितंबर एंड में आ चुके हैं हम।
हम्म। हम्म। हम्म।
वहाँ पे कैसा होगा, गर्मी ज़्यादा होगी, भाद्रपद का लगभग महीना होगा, और दूसरा क्या होता है, बारिश शायद रुक गई होगी या तो आ रही होगी, और आपके दाने तैयार हैं, बराबर भर रहे हैं, तो उस टाइम पे दाने के ऊपर धब्बे आते हैं, ग्रेन डिस्कलरेशन जिसको बोलते हैं।
हम्म। हाँ, हाँ। हम्म। हम्म।
तो ये रोग बहुत ही सामान्य है। हल्दिया रोग आता है दूसरा, जो दाने बनने ही नहीं देता, दानों की जगह पे हल्दिया होता है, वो फफूंद हो जाती है।
हम्म। हम्म।
तीसरा होता है स्टेम बोरर, जो कि मतलब आपका तने में से जो बाली निकली है वो सफ़ेद कलर की निकलेगी, अंदर दाने है ही नहीं।
हम्म।
तो ये सब प्रॉब्लम अभी इस समय पे होंगे। कोई खेत में अगर जिंक नहीं डाला है या तो किसी किसान ने यूरिया ज़्यादा डाला है, तो वहाँ पे दूसरा एक प्रॉब्लम होगा कि बहुत बढ़वार हो गई होगी, जो बाली में दाने होने चाहिए वो बहुत कम होंगे।
हम्म।
तीसरा प्रॉब्लम होता है कि जो दाने का जो जॉइंट होता है वो भी बहुत ही वीक हो जाता है। तो ऐसे अलग तरह के प्रॉब्लम आएंगे, बराबर। मतलब कि एक तो रोग का प्रॉब्लम होगा, थोड़ा बहुत कीटों का प्रॉब्लम होगा, थोड़ा बहुत आपने उर्वरक का जो मैनेजमेंट है, प्रबंधन है, वो थोड़ा इधर उधर हो गया है, तो एक प्रॉब्लम होने की संभावना है। और वातावरण तो ऐसा है कि रोग आएगा। तो ये सबको साथ में अगर पकड़ते हैं, बराबर, तो पौधा एक तो वीक है, दूसरा प्रॉब्लम ये होता है कि हाइट थोड़ा ज़्यादा पकड़ने की वजह से, बहुत ज़्यादा पवन आने की वजह से उसी टाइम पे मतलब वजन बढ़ जाता है, ऊपर दाने बढ़ रहे तो वजन बढ़ जाता है, तो वो गिर जाता है।
हम्म। हम्म।
तो ये सब की वजह से आपको नुकसान बहुत झेलना पड़ता है। यानी कि अभी आपको मैं मैंने पूरा का पूरा समझाया है कि आपने बहुत ज़्यादा मेहनत की है प्लांटिंग के टाइम पे, वहाँ पे तीन चार ध्यान रखा है, आपने खर्चा किया है, फिर आपने वृद्धि विकास की अवस्था में आपने ध्यान दिया है, फिर फुटान की अवस्था में, फिर बाली की अवस्था में, इतना सारा करके आप जब कगार पे पहुंचते हो कि आपकी फसल अभी दाने भर रहे हैं, अभी 20-25 दिन 30 दिन बचे हैं कि अभी अभी आपको प्रोडक्शन मिल जाएगा, तभी जाके ये प्रॉब्लम शुरू होते हैं।
हाँ, हाँ।
तो उसको कम खर्चे में या तो सही तरह से मैनेज करने से प्रोडक्शन भी बढ़ता है। किसान भाइयों को वो मैं बताऊंगा कि जो टिप्स है आपको आपकी फसल सुरक्षित रहे प्लस ज़्यादा बढ़वार करे, ज़्यादा प्रोडक्शन मिले, ये दोनों टेक्निक मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो किसान भाइयों, अभी हम बात करेंगे दाने भरने की अवस्था में। दाने भरने की अवस्था में क्या होता है, पहला तो रोग आता है। रोग में पहला ब्लास्ट आता है। जो ब्लास्ट रोग है उसमें नेक ब्लास्ट, नोडल ब्लास्ट, पत्तों का ब्लास्ट तो होता ही होता है। उसके साथ में दाने का ग्रेन डिस्कलरेशन यानी कि दाने के ऊपर धब्बे आते हैं और वो गिर जाते हैं। दूसरा प्रॉब्लम होता है दाने का जो बाली के साथ अटैचमेंट होता है वो थोड़ा वीक होता है तो वो गिर जाते हैं। तीसरा होता है वातावरण अगर साथ नहीं देता, बहुत सूखा पड़ गया, मतलब उस टाइम पे बारिश नहीं हुई, भाद्रपद का महीना है, या तो पवन ज़्यादा चल गई, ऊपर दाने भर रहे हैं तो वजन ज़्यादा है, तो वो गिर जाने का, लॉजिंग का प्रश्न रहता है। कीटों का तो प्रश्न आपको पता ही है कि उस टाइम पे कीट तो नॉर्मली जो सामान्य तना छेदक वगैरह है वो तो आते ही आते हैं। तो किसान भाइयों को क्या करना चाहिए इस अवस्था में भी? आपने पहली अवस्था में अगर एक या दो बार रोस्तम का स्प्रे किया है तो अभी फंजीसाइड, फफूंदीनाशक जो रसायन है वो बदल दीजिए, वो देना चाहिए। पहले तो वो कौन सा देना चाहिए उस टाइम पे अगर आपका जो भी रोग ज़्यादा है उस तरह से देंगे हम। लेकिन मुझे जो आपसे बात करनी है कि ये जो लॉजिंग का प्रश्न आता है, या तो दूसरा प्रश्न आता है आपका सेटरिंग का, मतलब दाना का जो अटैचमेंट होता है ना वो गिर जाते हैं। अभी नहीं गिरेंगे, वो गिरेंगे कब? जब सूख रहे तब। अभी 70-80 दिनों में नहीं गिरेंगे, वो अटैचमेंट अभी मजबूत नहीं करेंगे आप तो वो गिरेंगे 90-100 दिनों में, 120 दिनों में गिरेंगे। मतलब जब आप हार्वेस्टिंग करने वाले हो, कटाई करने वाले हो, उससे पहले गिरेंगे। लेकिन ट्रीटमेंट अभी करनी है, तो वो ट्रीटमेंट है सिलिकॉन। इस टाइम पे आपको सिलिकॉन देना अति आवश्यक है। किसान भाइयों, सिलिकॉन वैसे तो पृथ्वी पे बहुत ज़्यादा मौजूद है और सभी फसलों में सबसे ज़्यादा अगर सिलिकॉन की ज़रूरत पड़ती है तो वो धान को है। ये दो बातें ध्यान रखिए। तो धान लेता क्यों नहीं है? क्योंकि वहाँ पे वाटर स्टेगनेंट रहता है, पानी भरा रहता है, और पानी भरा रहता है तो जो ज़मीन में सिलिकॉन है वो पौधा लेता नहीं है। उसका अवेलेबल फॉर्म यानी कि जो पौधा ग्रहण कर सके ऐसा फॉर्म हमने बनाया है जिसका नाम है सिलिकॉन। सिलिकॉन आप उस समय पे छिड़काव के स्वरूप में दो बार देना है आपको, यानी कि लगभग 75 दिन के आसपास में एक छिड़काव करना है। 1.5 से 2 मिली प्रति लीटर पानी में डाल के आपको छिड़काव करना है। इससे क्या होगा, वातावरण अगर साथ नहीं दे रहा है, मतलब सिलिकॉन एक ऐसा प्रोडक्ट है जो कीट और रोगों के सामने अवरोध बन के बैठता है, दीवार बन के बैठता है, तो जल्दी से कीट और रोग आपके खेत में डेवलप नहीं होंगे। दूसरा, जो दाने का बाली के साथ जो जॉइंट है वो मजबूत बनाता है, जिसकी वजह से सेटरिंग भी कम होगी। और तीसरा, जो तना है, तने को मजबूत बनाएगा तो लॉजिंग भी कम होगा।
तो ये प्रोडक्ट इस समय पे मतलब 75 दिन के आसपास एक बार छिड़काव करें और 10 दिन के बाद दूसरा छिड़काव करें। दो छिड़काव अगर आपने दे दिए तो आपको इस अवस्था में ये बहुत ही मजबूती से आपका धान का फसल बढ़ेगा, आपके दाने ज़्यादा भरेंगे और दानों में वजन भी ज़्यादा आएगा। तो ये दवाई ये दवाई नहीं है, एक्चुअली खाद है, और मैं तो खाद भी नहीं कहूँगा, ये तो रक्षक है, धान का रक्षक है। तो ये करने से आपको बहुत फ़ायदा होगा। आप कोई भी कंपनी का सिलिकॉन लेके छिड़काव कर सकते हो। तो ये बाली की अवस्था से दाने भरने की अवस्था और दाने में वजन बढ़ने की अवस्था की बात है। यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप आप करते जाते हो तो आपका प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा मिलेगा। ये जो मैंने स्टेप बाय स्टेप बताया उसमें जो लास्ट स्टेप, लास्ट जो अवस्था है दाने भरने की अवस्था, उसके बाद में कुछ ज़्यादा बच नहीं जाता है। मतलब वो दाने भर गए, वो दाने अभी सूखना शुरू होगा, पौधा सूखना शुरू होगा और 100 से 120 दिन में आपका हार्वेस्टिंग स्टेज आ जाएगा। लेकिन किसान भाइयों याद रखिए, हर एक स्टेप का अपना एक महत्व है। हर एक स्टेप में कीट रोग थोड़े बहुत अलग-अलग आते हैं। हर एक स्टेप में आपके धान की फसल में जो अवस्था चेंज होती है उसके हिसाब से मैंने उर्वरक का प्रबंधन बताया है। और कुछ दो तीन बातें मैंने अलग से बताई है आपको, जैसे कि यूरिया का प्रयोग नहीं करना है, एमोनियम सल्फेट सल्फेट का प्रयोग करना है, पोटास का दो बार उपयोग करना है, जिंक का उपयोग दो बार ज़मीन में और एक बार छिड़काव में करना है, और फंजीसाइड फफूंदी नाशक जो केमिकल रसायन है जो मैंने बताया आपको कि कब कब आपको प्रयोग करना है, कुछ ऐसा बताया है कि आपको लक्षण बाद में दिखेंगे और ट्रीटमेंट पहले करना है, जैसे हल्दिया रोग के लिए और तना छेदक के लिए और एक बैक्टीरिया के लिए।
ये सारी स्टेप्स अगर किसान भाइयों ने फॉलो की तो उनका फायदा हो सकता है, मतलब इन शॉर्ट।
इन शॉर्ट नहीं, बहुत अच्छी तरह से फ़ायदा होगा कि ये स्टेप बाय स्टेप करने से, ये सब याद रखने से किसान भाई का प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा बढ़ेगा।
अच्छा। हम्म।
मतलब जो एक्सपेक्टेड प्रोडक्शन है उनका, जो उन्होंने पिछले दो तीन साल में प्रोडक्शन लिया है, उससे कम से कम दो पाँच क्विंटल ज़्यादा प्रोडक्शन आएगा और क्वालिटी भी बहुत बढ़िया आएगी।
हम्म। अच्छा।
ये क्वालिटी प्लस क्वांटिटी दोनों का मैनेजमेंट है कि कीट रोग तो व्यवस्थापन हो गए, दाने भरे हैं, पोषण है, मजबूती से भरे हैं, लास्ट में सिलिकॉन का बताया मैंने, तो वो सिलिकॉन के कारण पौधे कम गिरते हैं, दाने कम सेटरिंग होता है, तो वजन तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा, साथ में क्वालिटी भी बढ़ेगी, बहुत बढ़िया क्वालिटी आएगी, बहुत प्रोडक्शन ज़्यादा आता है।
हम्म। हम्म।
ऐसी हम सलाह देते हैं और ऐसी दिल से अपेक्षा भी रखते हैं।
तो धन्यवाद तुषार सर, आपने धान की फसल के बारे में बहुत ही सटीक जानकारी हमारे किसान भाइयों को दी है। इसलिए तो किसान भाइयों, तुषार सर ने जो अभी पूरी धान की फसल के बारे में जो इन्फॉर्मेशन दी है वो ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों तक ज़रूर शेयर करें। और हाँ, आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फिर मिलते हैं नई फसल की जानकारी के साथ अगले वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए।